ज़िंदगी ने एक बात तो सिखा दी, कोई भी साथ नहीं देता जब ज़रूरत होती है।
हे गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। कैसे आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे गाइस। और मेरे चैनल पे जो न्यू आते हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. तो यहाँ पे अनिका और नानू, उनकी नानी तीनों लोग मस्ती कर रहे थे। अनिका खेल रही थी अपने नानू के साथ में और कह रही थी मैं आपको हरा दूँगी, यही सब चल रहा था अनिका की मस्ती, तो अच्छा लग रहा था तो मैंने शूट कर लिया तो आप लोगों को दिखाने के लिए कि अनिका कैसे मस्ती करती है। यहाँ पे देखो गुस्सा कर रही है कि मुझे और खेलना है और खेलना है, तो बार बार पापा उठते हैं और वो सोचती है ना मैं गिरा देती हूँ पापा को, तो इसलिए वो बहुत खुश होती हैं अनिका। तो यही चलता रहता है इनका आधे घंटे तक बराबर। प्लीज़ गाइस एंड तक बने रहिएगा और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ प्लीज़ मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मुझे पता है इतनी अच्छी ब्लॉगिंग नहीं कर पा रही हूँ मैं इस टाइम पे और ब्लॉग अच्छे शायद नहीं बन पा रहे, इसलिए मेरे व्यूज़ बहुत ही ज़्यादा लो हो गए हैं। मैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हूँ इस टाइम पे, मुझे बहुत ही ज़्यादा टेंशन हो रखी है अपनी लाइफ में, मेरी इतनी टेंशन है ना, मैं इस वजह से कुछ भी नहीं सही से कर पा रही हूँ। लेकिन मैं इसको छोड़ना भी नहीं चाहती हूँ, इस वजह से मैं जैसे भी ब्लॉग बना पा रही हूँ ना बनाती हूँ, इतना तो कर ही सकते हो ना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हो कि मेरे सब्सक्राइबर बढ़े, मेरे व्यूज़ बढ़े। जो आप लोग चाहते हो ना कि मैं खुश रहूँ या मेरी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, तो आप लोग इतना तो कर ही सकते हो। तो यहाँ पे अनिका कर रही हैं ड्राइंग और सारा काम अपना समय पे कर लेती हैं, ज़्यादा मुझे बोलना नहीं पड़ता है कि अब पढ़ाई करो, अनिका टाइम टू टाइम कर लेती है सारा काम। बहुत ही ज़्यादा समझदार होते जा रही हैं। और यहाँ पे देख सकते हो अनिका ड्राइंग कर रही है, मुझसे कह रही थी मम्मा मेरा वीडियो बना लो कि मैं ड्राइंग कर रही हूँ, तो मैंने कहा ठीक है मैं बनाए ले रही हूँ। तो मुझे किस चीज़ गाइस यहाँ पे अनिका ड्राइंग कर लेंगी, उसके बाद मैं उसे खाना खिलाने के बाद उसे सुला दूँगी। ये मेरा इतना डेली का काम रहता है। अनिका अपना सारा होमवर्क करके रात में ही ट्यूशन का स्कूल का करके तभी सोती हैं। फिर यहाँ पे हो जाती है मॉर्निंग, तो मॉर्निंग में मैं अनिका के लिए उसका टिफ़िन तैयार कर रही हूँ। तो टिफ़िन में आज मैं आलू गोभी की सब्ज़ी पराठे सेक रही हूँ। तो आ, मेरे पास ट्राईपॉड है नहीं गाइस, इस वजह से मैं कोई ना कोई जुगाड़ बना के किचन में रख लेती हूँ। जो पहले वाला था ना वो मेरा टूट गया है, तो अब मैंने लिया भी नहीं है, अब ले लूँगी क्योंकि बहुत दिक्कत होती है ना ऐसे हाथ से सूट करना, हाथ में दर्द सा हो जाता है, मेरे हाथ में मोबाइल मेरे पकड़ा पकड़ा सा नहीं जाता है, बहुत जल्दी मेरे हाथों में दर्द सा उठता है। तो मैं यहाँ पे मैं पराठे सेक रही हूँ, तो एक साइड सब्जी बन रही है और घर पे आप लोगों को पता ही है काम चल रहा है, तो काफ़ी गंदगी भी है मेरे घर में, कुछ अभी हो भी नहीं पाया है काम, बहुत ज़्यादा पेंटिंग पड़ा हुआ है सारा काम।
काम बहुत पेंडिंग पड़ा हुआ है गाइस।
तो मैं आपको बताऊँ ना, अनिका दो चार दिनों से बोल रही है कि मम्मा मुझे पापा को, पापा की बहुत याद आती है। मुझसे ज़्यादा वो बोलती नहीं है ये बातें, लेकिन उसने रात में बोला मुझसे कि मुझे पापा की याद आती है। क्योंकि उसको पता है ना, मम्मा से बोलूँगी तो मम्मा के, मम्मा रोने लग जाती हैं, इस वजह से वो मुझसे नहीं बोलती है। कहती है मम्मा मुझे स्कूल में भी पापा की याद आती है। उसने टीचर से भी बोला, मैं गई थी पेरेंट्स मीटिंग में, आप लोगों को शायद मैंने ये बात नहीं बताई। पेरेंट्स मीटिंग में गई तो टीचर ने मुझसे पूछा, अनिका क्यों इतनी चुपचाप रहती है? तो मैंने पूछा क्यों बात नहीं करती है? तो आप बात तो करती है पर जितना क्वेश्चन करो उसी का आंसर देती है। तो मुझे यकीन नहीं हुआ मेरा बच्चा इतना बोलने वाला इतना कम बोलने लग गया, क्योंकि आपको पता होगा अनिका बहुत बातें करती है। तो टीचर से उसने बोला कि मेरे पापा नहीं हैं इसलिए मेरा मन नहीं करता ज़्यादा बात करने का। तो शायद वो वहाँ पे पेरेंट्स को देखती है ना, सबके पापा भेजने आते हैं बच्चों को, इस वजह से शायद वो मिस करती है अपने पापा को। तो टीचर को बिलीव नहीं हुआ होगा कि ऐसा हो सकता है। तो मुझ जब मुझसे पूछा तो मैंने बताया, तभी वो बोल रही थी अनिका ने मुझसे एक बार बोला भी था कि मेरे पापा नहीं हैं। तो मुझे अनिका के लिए बहुत बुरा लगता है यार, इतनी हिम्मत करके मेरा बच्चा टीचर से बोला कि मेरे पापा नहीं हैं इसलिए मुझे अच्छा नहीं लगता है ये सब चीज़ें। तो अनिका देख लो कितनी एक्साइटेड है ना स्कूल जाने के लिए। तो उसके मामा छोड़ने जा रहे हैं अनिका को। तो मेरा डेली का काम यही है उसको बाहर तक भेजने का और उसको प्यारी प्यारी किस्सी करने का और अनिका की किस्सी लेने का। और अनिका ना बाइक पे अपने आप से बैठ जाती हैं अब, और कुछ काम है ना अनिका कर लेती हैं। और देखो कितनी खुश है ना, मुझे अभी दे रही हैं प्यारी प्यारी पुच्ची। ये मेरा डेली का काम इतना रहता है। अब अनिका चली जाएंगी और फिर आएंगी डेढ़ बजे, और तब तक मुझे अकेले ही रहना है अनिका के बिना। और देखो पीछे देखते ही देखते जा रही हैं मम्मा को अपनी, और अच्छा नहीं लगता है बच्चा चला जाता है ना, लेकिन कोई बात नहीं, पढ़ने ही गया है। फिर अब मेरे जब अनिका के जाने के बाद सारे बाकी काम करूँगी घर के जो भी हैं, फिर मिलती हूँ।
हे गाइस गुड इवनिंग तो शाम के हो गए हैं पाँच और मेरा जैसे रोज़ का काम है अनिका को लेके जाने का तो मैं लेके जा रही हूँ। तो चलिए आप लोग भी चलिए। और मेरा बिल्कुल भी मतलब क्या बोलूँ, मूड बहुत ही ज़्यादा सही नहीं है। और इतनी देर से कौन कौन से काम हो रहे थे मैं बाद में आके बताऊँगी आके घर पे। तो चलिए चलते हैं, फिर वहाँ पे मिलते हैं आपको। चलो अनिका।
मन तो उदास था ही मेरा, लेकिन फिर यहाँ पे आई मैं चाय बहुत ज़्यादा पीने लग गई हूँ। मुझे चाय कम करनी पड़ेगी क्योंकि मैं मामी के घर आती हूँ तो चाय मामी ज़रूर देती हैं। और मैं आ रही थी ना तो रास्ते में दो तीन लेडीज़ें बाहर बैठी थी ना, मुझे देख के ऐसे पीछे घूम गई, कह रही रुक जाओ इसको निकल जाने दो उसके बाद। तो मुझे बहुत बुरा लगा यार कि मतलब मैं ऐसे हो गई हूँ ना विधवा, तो लोग लेडीज़ मुझे देखना नहीं चाहती जिनके हस्बैंड हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगा, मैं बहुत रोई हूँ मामी के घर पे, इतना रोई हूँ बैठ के सोच सोच के। यहाँ पे मैं वही सारी बातें सोच रही थी कि कैसे दिन आ गए हैं मेरे, तो वही मुझे बहुत ज़्यादा रोना आ रहा था कि मैं यही चीज़ सोच रही थी, भगवान ने मुझे ये सफ़ेद रंग का जो ठप्पा लगा दिया है क्यों लगाया, मेरी ऐसी कौन सी गलती थी, मैंने क्या पाप किए थे जो मुझे इस जन्म में ऐसा मिला। वही मैं बहुत ज़्यादा मैं रोई हूँ, इतना रोई हूँ। वैसे भी ऑलरेडी मुझे इतनी सारी टेंशन है और लोगों की बातें भी मुझे बहुत खलती हैं, बहुत ज़्यादा खलती हैं, क्योंकि कहते हैं ना जो इंसान दुखी होता है और उसे और जब कोई कुछ भी बोलता है ना तो और भी ज़्यादा उसे हर्ट होता है, बहुत दुख होता है। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगी यार, किसी को ऐसे नहीं बोलना चाहिए, कब किसके साथ कब ये हो जाए चीज़ें ना पता नहीं रहता। लेकिन क्या बोलूँ लोगों का तो यही है, चलता रहेगा। मुझे लगता है पूरी ज़िंदगी मुझे यही सब चीज़ें सुननी ही है, सुनने के लिए ही भगवान ने मुझे ऐसे बनाया है। लेकिन कोई बात नहीं। तो यहाँ पे मैं बहुत, मुझे रोना आ रहा था, मैं बाबू को इतना मिस कर रही थी, मैं आपको बता नहीं सकती कि बाबू थे तब क्या दिन थे और आज क्या दिन हो गए। पल में मतलब सब कुछ बदल सा ही गया, मेरी ज़िंदगी ऐसे उथल पुथल सी हो गई। फिर कोई बात नहीं, मैं यहाँ पे चलती हूँ अनिका को लेके घर। तो मैं यहाँ पे घर जा रही हूँ अनिका को लेके, और रात हो जाती है क्योंकि पाँच बजे का उसका ट्यूशन है और छः साढ़े छः बजे बंदेला ही हो जाता है, तो हम और दोनों घर जा रहे हैं। तो चलिए आप लोग घर चलते हैं। तो यहाँ पे हम आ गए अपने घर पे, और फिर भी मुझे बहुत वो सोच सोच के बातें बहुत रोना आ रहा था गाइस, तो उसके लिए सॉरी। तो चलो इस वीडियो को एंड करती हूँ, मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइस।